हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। फ्रेंड्स, आज Avantika Rasoi के किचन में बन रही है gujiya. Gujiya हम सबकी फेवरेट होती है, पर क्या होता है कि हम लंबे समय तक इसे स्टोर करके नहीं रख पाते। तो उसी पर्पज़ से मैं ये वीडियो लाई हूँ कुछ टिप और ट्रिक के साथ, ताकि आप लंबे समय तक gujiya स्टोर करके रख सकें। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, gujiya बनाने के लिए मैंने लिया है 500 ग्राम के करीब मावा। इसे अब हम करेंगे अच्छे से फ्राई। सॉफ्ट होने के बाद में इसकी गैस की फ्लेम को कर देंगे बंद। आप मार्केट का मावा लाएँ या घर का, इसे gujiya बनाने के समय इसे ज़रा सा फ्राई करना बहुत ज़रूरी होता है। इससे क्या होता है, gujiya की लाइफलाइन बढ़ जाती है। पहली टिप तो ये हो गई आपकी। अब मावा तो फ्राई हो चुका है फ्रेंड्स, इसे करते हैं ठंडा, इसलिए मैंने प्लेट में निकाल के इसे फैला लिया है। इधर मैंने उसी कढ़ाई पे थोड़ा सा देसी घी लिया जिसे मेल्ट कर लिया है। 500 ग्राम मावे के हिसाब से हमें 250 ग्राम यानी 250 ग्राम मैदा ले लेना है और उसमें मेल्ट किया हुआ हमने देसी घी डाला है। आप चाहें तो इसमें वनस्पति का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, पर फ्रेंड्स फ्रेंड्स रिफाइंड का ऑयल का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करा जाता मोइन के लिए। तो इस तरीके से हम जो है इसकी मुट्ठी बंद करेंगे तो ये एक साथ सेट हो रहा है। इसका मतलब कि क्या होता है कि हमारा मोयन सही है। तो मोयन तो हो गया, मिक्स हो गया फ्रेंड्स। इसमें डालेंगे थोड़ा थोड़ा सा पानी और इसे एक अच्छा सा डो बना लेंगे। सॉफ्ट डो बनाना, हार्ड डो बिल्कुल नहीं बनाना है फ्रेंड्स। और एक चीज़ मैं बतानी चाहूँगी, आज की रेसिपी की दूसरी टिप्स ये है कि आप डो लगाते समय दूध का इस्तेमाल मत कीजिएगा। अगर दूध का इस्तेमाल करते हैं डो के लिए तो आपकी gujiya की लाइफलाइन बिल्कुल नहीं रहेगी। अगर स्टोर करना है तो आप पानी का इस्तेमाल कीजिए। उसके बाद डो रेडी हो गया फ्रेंड्स, इसको मैंने एक पॉलीथीन में रख के रैप कर लिया। आप चाहे तो सिल्वर फॉइल में भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जब तक कि डो रेस्ट हो रहा है, उसी कढ़ाई पे मैंने लिए सूजी 2 से 3 चम्मच और इसे अच्छे से हमें लाइट ब्राउन फ्राई कर लेना है, भून लेना है। भूनने के बाद इसे कर, गैस की फ्लेम को कर देंगे बंद और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो देखिए फ्रेंड, इधर हमारा मावा ठंडा हो गया तो मैंने बाउल में निकाला। कद्दूकस किया हुआ नारियल मैंने इसमें डाला। इसमें डालूंगी मैं थोड़ी सी चिरौंजी और साथ ही डालेंगे हम इलायची के कुछ दाने। खड़ी इलायची के दाने मैंने पिसी, आप चाहें तो पिसी इलायची भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैंने खड़ी इलायची ली है। इसके साथ ही मैंने लिए पिसी हुई चीनी, आप चाहें तो छोटी वाली चीनी, महीन वाली चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मिक्स करने के बाद में इसमें डाला मैंने सूजी। अब मैं बताती हूँ फ्रेंड्स इस रेसिपी की तीसरी टिप। तीसरी टिप्स ये है कि अगर आपका मावा में बटर ज़्यादा है यानी घी ज़्यादा है तो आप सूजी का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए, उससे भी आपकी gujiya की लाइफलाइन बढ़ जाती है। फ्रेंड्स ये देखिए मावा भी रेडी हो गया है मिक्सचर, और इधर हमारा डो भी सेट हो गया। तो इस डो की मैंने थोड़ी सी लोई निकाल ली है, जितनी ही हमें ज़रूरत हो उतना ही डो लेना है। उसके बाद बाकी का डो हमें रैप करके वैसे ही रख देना है, क्योंकि मैदे में हवा अगर लगती है तो मैदा जो होता है ना वो ऊपर से ड्राई होने लगता है, इससे हमारी पूड़ियाँ अच्छी नहीं बनती। इस तरीके से रैप करके रखते हैं ना तो मैदा जो हमारा सूखता नहीं है।
यानी कि ड्राई नहीं होता, सॉफ्ट रहता, तो हमारी पूड़ियाँ बिल्कुल अच्छी बनती हैं, बिल्कुल चिकनी। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हमने चकले बेलन की मदद से इसे पूड़ी का शेप दिया है। आप चाहें तो रोटी मेकर या पूड़ी मेकर या फिर किसी भी पापड़ वाली मशीन से भी ये काम कर सकते हैं, पर हर चीज़ हर घर में नहीं अवेलेबल होती, तो मैंने सिंपली चकले बेलन का इस्तेमाल किया है। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये गुजिया कटर है, इसमें मैंने थोड़ा सा सूखा वाला मैदा लगा लिया है ताकि हमारी जो पूड़ी है ना वो इसमें चिपके नहीं। तो अब इसमें इसमें पूड़ी रखेंगे गुजिया कटर में और इसमें स्टफिंग हमारी भर देंगे जो हमने तैयार करके रखी थी। साइड में लगाएंगे हम पानी और इसे कर देंगे अच्छे से प्रेस और एक्स्ट्रा का मैदा हम निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए ये गुजिया बन गई। इसी तरीके से हम बाकी तो फ्रेंड्स इसी तरीके से मैं एक टिक और बताती हूँ। ये देखिए मैंने पूड़ी ली है, साइड में मैंने पानी लगा लिया है। अब हमारी जो स्टफिंग है इसको हम रखेंगे, इसमें फिल करेंगे। स्टफिंग फिल करने के बाद में फ्रेंड्स क्या करना है, हमें दूसरे साइड पूड़ी का लेना है और इस साइड में चिपका देना है। पानी की मदद से हमारी साइडें अच्छे से चिपक जाती है फ्रेंड, तो आपको पानी लगाना बिल्कुल नहीं भूलना है। और इसी तरीके से फिंगर की सहायता से आप इसे चिपका लेंगे और एक फॉक की मदद से उस इसमें हम डिज़ाइन बनाएंगे। तो फ्रेंड्स एक टिप्स और मैं बताना चाहती हूँ कि जब भी हम गुजिया फ्राई कर लेते हैं उसके बाद में क्या करना होता है कि गुजिया हमें अच्छी तरीके से ठंडा कर ले, उसके बाद में ही हम इसे स्टोर करेंगे, क्योंकि अगर गुजिया अंदर से गर्म होगी तो आप जब स्टोर कर लेंगे तो वो अंदर से ख़राब हो जाएंगी। इसलिए गुजिए को अच्छे से ठंडा कर ले, उसके बाद ही इसे स्टोर करें। तो फ्रेंड्स देखिए बातों ही बातों में हमारी डिज़ाइन भी रेडी हो रही है और दूसरी साइड से इसे थोड़ा सा अंदर करते हुए हम जो है इसमें डिज़ाइन बना लेंगे। फ्रेंड्स एक टिप्स और है कि मावे की चीज़ में यानी कि गुजिया में हमारी किशमिश का यूज़ नहीं होता है। किशमिश से भी हमारी गुजिया की लाइफ लाइन कम हो जाती है। तो फ्रेंड्स देखिए गुजिया तो बन गई। अब चलते इसे फ्राई करने के प्रोसेस पे। तो आप देख सकते हैं मैं धीरे धीरे एक एक गुजिया डाल रही हूँ। फ्राई करने के लिए मैंने रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो वनस्पति या देसी घी का इस्तेमाल कर सकते हैं। गुजिया अपने आप सिक जाती हैं फ्रेंड्स, ये ऊपर आ जाती है तो अब हम इसे पलटा देते हैं और दूसरी साइड में भी इसे अच्छे से सेक लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, ज़्यादा हाई फ्लेम नहीं करनी है और इसे गोल्डन ब्राउन तक सेक लेना है। तो फ्रेंड्स एक चीज़ का ध्यान रखिए, गुजिया जो ऑयल है हमारा वो ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, हमें मीडियम हॉट ऑयल ही यूज़ करना है। ज़्यादा गर्म ऑयल में ऊपर से गुजिया हमारी जल जाती है। तो देखिए फ्रेंड्स बातों ही बातों में सारी गुजिया हमारी फ्राई हो चुकी हैं। और फ्रेंड्स अगर ये रेसिपी आपको थोड़ी भी यूज़फुल लगी हो, अगर आपको लगता है कि हाँ ये इसमें कुछ है नॉलेज, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं आगे आपको कौन सी रेसिपी देखनी है। अगर ये रेसिपी ट्राई करी हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए। Thank you so much.